आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू के दो बहुत ही ज़्यादा आसान नाश्ते की recipe. अगर आप भी समोसा कचौड़ी खाने के शौकीन हैं तो आपको ये मज़ेदार नाश्ते की recipe बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसे एज ए evening snack भी सर्व कर सकते हैं और सुबह नाश्ते में भी बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। आलू का बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमने एक कप मैदा लिया है। आप मैदे की जगह पे यहाँ पर गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। इसके बाद मोयन के लिए यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है। आप तेल की जगह पे यहाँ पर घी भी ले सकते हैं। आटे में तेल या घी मिलाने से नाश्ता काफ़ी ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनता है। अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसकी इस तरह से मुट्ठी बांध कर देखेंगे। अगर आटा इस तरह से इकट्ठा हो रहा है, इसका मतलब हमने सही मोयन इसमें डाल दिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका आटा लगाकर तैयार करेंगे। दोस्तों, इसका जो आटा हमें लगाकर तैयार करना है वो बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। जिस तरह से हम चपाती के लिए आटा लगाते हैं उससे आपको थोड़ा सा टाइट आटा लगाकर तैयार करना है। तो आटा हमने लगा लिया है। अब हम आटे को ढक कर पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं ताकि आटा बढ़िया सा फूल कर सेट हो जाए। तब तक हम आलू का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और अब हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें Potato मैशर से मैश भी कर सकते हैं। बस आलू के अंदर कोई मोटा टुकड़ा ना रहे, इसलिए मैंने इन्हें ग्रेट कर लिया है। इसके बाद इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद आधा इंच अदरक के टुकड़े को हमने ग्रेट कर लिया है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर ये नाश्ता बच्चों के लिए बनाना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च थोड़ा कम डाल सकते हैं या फिर हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और इसके बाद आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक इसमें डाल दिया है। अब इसे चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर इसमें ऐड किया है। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच अरारोट लिया है। इसमें अरारोट डालने से जो आलू का मॉइस्चर है वो लॉक हो जाएगा और जब हम इस नाश्ते को फ्राई करेंगे तो वो आसानी से फ्राई हो जाता है और तेल भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, यानी कि आलू बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेंगे जब हम नाश्ते को फ्राई करेंगे। आप चाहें तो अरारोट की जगह पे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ पर आलू का मसाला तैयार हो गया है तो इसे हम साइड में रख देते हैं और अब हम आटे को देख लेते हैं। डो को ढककर रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं तो इसे एक बार मसलते हुए एकदम चिकना कर लेंगे ताकि आटा बढ़िया सॉफ्ट हो जाए और इसके बाद हम इसे चकले के ऊपर रखेंगे और इसे इस तरह से थोड़ा रोल कर लेंगे और अब हम इस आटे को बीच में से काट लेंगे, यानी कि दो भाग में आटे को काट लेंगे और इसकी दो लोइयां बनाकर तैयार करेंगे। ये लोई चपाती की लोई से थोड़ा सा बड़ी ही बनने वाली है और आप देख सकते हैं कि आटा हाथों के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो बस इस तरह से हम ये दो लोई बनाकर तैयार कर लेंगे और इसके बाद हम इसे बेलेंगे। पहली लोई को मैंने चकले के ऊपर रख लिया है और बस इसके बाद हम इसकी रोटी बेल लेंगे। दोस्तों, इसकी जो रोटी हमें बेलनी है वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलनी है, तो बस यहाँ पर इसकी बड़ी सी रोटी हमने बेल ली है। इसी तरह से हम दूसरी रोटी भी बेल लेंगे और इसे उठाकर दूसरी प्लेट में रख लेते हैं। और इसके बाद दूसरी रोटी को भी आप इसी तरह से बेल लीजिए। कोशिश कीजिए दोनों रोटी एक ही साइज़ की आपको बेलनी है। इसके बाद इस रोटी के ऊपर जो आलू का मसाला हमने बनाया था वो आलू का मसाला इस तरह से हाथों से लगा दीजिए। मसाले की पतली सी लेयर हमें रोटी के ऊपर लगानी है और पूरी रोटी के ऊपर मसाले को आप अच्छे से लगा दीजिए। तो यहाँ पर पूरी रोटी के ऊपर हमने मसाला अच्छे से लगा दिया है। इसके बाद दूसरी रोटी को हम इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे। अगर आपको लगे कि रोटी थोड़ा सा छोटी है तो आप उसे इस तरह से हाथों से खींच कर बढ़ा सकते हैं। अब रोटी के किनारों को हाथों से प्रेस करते हुए थोड़ा लॉक कर देंगे और ऊपर से भी इसे हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। अब हम इसे हल्के हाथों से थोड़ा सा बेल लेंगे ताकि दोनों रोटी आपस में अच्छे से चिपक जाए। सबसे पहले हम रोटी के चारों किनारों को इस तरह से काट कर हटा देंगे और रोटी की चौकोर शेप तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो रोटी को पहले ही चौकोर शेप में बेल सकते हैं। इसके बाद रोटी को हम बीच में से इस तरह से काट लेंगे और इसके बाद एक एक इंच की पट्टियां हमें इस तरह से काटनी है। तो यहाँ पर हमने इन्हें काट लिया है और इसके बाद एक पट्टी को इस तरह से उठाएंगे और इसे इस तरह से ट्विस्ट कर देंगे, यानी कि इसे हल्का सा मोड़ देंगे। मैंने इसे दो बार इस तरह से मोड़ दिया है और बस इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। नाश्ते को इस तरह बनाने के बाद हम इसे किसी प्लेट में या फिर ट्रे में रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे चॉपिंग बोर्ड के ऊपर इस तरह से रख दिया है। तो इसको फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमें यहाँ पर हल्का गर्म करना है। तेल में थोड़ा सा आटा डालकर ऑयल के टेम्परेचर को चेक कर लीजिए और आप देख सकते हैं कि तेल में बबल्स बहुत ही छोटे-छोटे से हैं। इसके बाद हम एक-एक पीस उठाएंगे और तेल में इस तरह से तलने के लिए डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पे ही हमें इस नाश्ते को फ्राई करना है। जिस तरह से हम समोसे या मठरी वगैरह को फ्राई करते हैं, बस उसी तरह से हमें इस नाश्ते को फ्राई करना है फ्रेंड्स, ताकि ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चा ना रहे और एकदम खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार हो।
जब ये नाश्ता थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब हम इसे थोड़ा सा इस तरह से चला देंगे। नाश्ते को तेल में डालने के बाद तुरंत नहीं चलाना है, जब वो थोड़ा सा फ्राई हो जाए उसके बाद ही आप इसे इस तरह से चला दीजिए और इसे एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर नाश्ता एकदम क्रिस्पी हो चुका है, बहुत ही बढ़िया सा कलर इसमें आ गया है। इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। और आपने एक चीज़ नोटिस की कि तेल बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है, आलू का मसाला बिल्कुल भी बाहर नहीं निकला है। हमने जो आलू के मसाले के अंदर थोड़ा सा अरारोट मिला दिया था उसकी वजह से मॉइस्चर लॉक हो गया था। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बहुत बढ़िया एकदम क्रिस्पी हो चुका है, तो इसे हम तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। अब सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। स्वाद में बिल्कुल समोसे कचौरी जैसा है, लेकिन इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप aloo patties बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने दो कप मैदा लिया है। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप मीडियम साइज़ की किसी भी कटोरी से नाप कर यहाँ पर मैदा ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। पैटीज़ को एकदम खस्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो चम्मच देसी घी को मेल्ट करके इसमें डाल दिया है। घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि हम यहाँ पर घी का मोइन लगा रहे हैं। आप चाहें तो इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें घी डालने से यानी कि घी का मोइन लगाने से पैटीज़ ज़्यादा खस्ता बनती है, बिल्कुल बाजार जैसी बनती है। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो मीडियम सॉफ्ट आटा लगाकर हम तैयार करेंगे, इसीलिए पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आटा लगकर तैयार हो चुका है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो जिस तरह से हम चपाती के लिए आटा लगाते हैं ना, उससे हल्का सा हमने ये टाइट आटा लगाकर तैयार किया है। अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक हम आलू का चटपटा सा मसाला यानी कि आलू की स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। गैस पर हमने एक पैन को रख लिया है और इसमें हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और इसके बाद इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, आधा चम्मच काली सरसों के दाने डाल देंगे और इसके बाद आधा चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पे भून लेंगे। जैसे ही इनमें चटकने की आवाज़ आने लगती है और मसाला हल्का सा ब्राउन हो जाता है तब हम इसमें दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर इसके बाद हमने यहाँ पर ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है, आधा इंच अदरक के टुकड़े को हमने यहाँ पर ग्रेट करके ले लिया है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें एक पिंच हींग ऐड करेंगे और लो फ्लेम पे इस मसाले को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे, क्योंकि हरी मिर्च और अदरक के अंदर हल्का सा मॉइस्चर होता है, वो मॉइस्चर थोड़ा सा कम हो जाए तो कुछ सेकंड के लिए इसे चलाते हुए भून लीजिए। अब हम इसमें थोड़े से सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसके बाद एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। और इसे एकदम चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर मैं आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो चाट मसाले की जगह पे आधा चम्मच आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए मसाले को भून लीजिए और इसके बाद हम इसमें उबले हुए आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिन्हें मैंने Potato मैशर से थोड़ा सा मैश कर लिया था, ये हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो आलू को ग्रेट करके भी ले सकते हैं। अब हम मसाले के साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी तक हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है तो अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। धनिया डालकर मिक्स कर लीजिए। आलू का चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हो गया है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मसाले को हम एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। यहाँ पर आटे को रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं तो आप देख सकते हैं आटा बढ़िया सा फूल कर सेट हो चुका है। और अब हम इसमें से लोइयाँ तोड़ेंगे। तो इस आटे में से हमें आठ लोइयाँ बनाकर तैयार करनी है। कोशिश करेंगे कि सारी लोइयाँ एक ही साइज़ की बने, तो इसलिए आप इस तरह से आठ लोइयाँ बनाकर तैयार कर लीजिए। और बस जिस तरह से हम चपाती के लिए लोई बनाते हैं ना, उसे गोल गोल कर लेते हैं। तो बस यहाँ पर लोई बनकर तैयार हो गई है। तो सारी लोइयाँ हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम इन्हें बेल लेंगे। तो हमें इन्हें थोड़ा सा पतला ही बेलना है। जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें इन्हें बेल कर तैयार करना है। तो यहाँ पर एक रोटी हमने बेल ली है और अब हम इसे उठाकर एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह से हम बाकी की तीन रोटियों को भी बेल लेंगे। तो यहाँ पर चारों रोटियों को हमने बेल कर तैयार कर लिया है और हमने इन्हें थोड़ा सा पतला ही बेल कर तैयार किया है। अब पहली रोटी को चकले के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर आधा चम्मच मेल्ट किया हुआ घी लगा देंगे। हाथों से घी को अच्छे से पूरी रोटी के ऊपर फैला दीजिए और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे। मैदे को भी हाथों से बढ़िया सा फैला दीजिए और इसके बाद हम इसके ऊपर दूसरी रोटी रखेंगे। दूसरी रोटी के ऊपर भी हमें घी और मैदे को इसी तरह से लगा देना है। घी लगाकर हाथों से अच्छे से पूरी रोटी के ऊपर फैला दीजिए और इसके बाद थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे। इसके बाद तीसरी रोटी रखेंगे और इसके ऊपर भी घी और मैदा लगा देंगे और यहाँ पर हमने चौथी रोटी भी रख ली है। अब एक चाकू की हेल्प से रोटी के किनारों को हम इस तरह से काट लेंगे, यानी कि हमें इसे चौकोर शेप में काट लेना है और इसके बाद ये जो हमने किनारे काटे हैं, इन्हें हम हटा देंगे। आप इन्हें बाद में बेल कर फिर से पैटीज बना सकते हैं। अब हम फिर से इसे चार भाग में काट लेंगे। तो यहाँ पर चार पैटीज बन चुकी है। तो चलिए अब हम इसमें से एक पीस को इस तरह से उठाएँगे और इसे थोड़ा सा पतला बेल लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, बस जो aloo patties का साइज़ होता है उतना ही हम इसे बेलेंगे। इसे बेलने के बाद यहाँ पर मैदे और पानी का एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच मैदा लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसका गाढ़ा सा पेस्ट इस तरह से बना लीजिए। अब मैदे के इस पेस्ट को पैटीज के चारों किनारों में इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हाथ से लगा देंगे।
दोस्तों, इसको लगाने से पैटी बिल्कुल भी नहीं खुलेगी जब हम उसे तेल में फ्राई करेंगे। और इसके बाद आलू की स्टफिंग को हम इसके अंदर रखेंगे और इसके एक किनारे को उठाकर दूसरे किनारे में इस तरह से जोड़ देंगे। अब हाथों से प्रेस करते हुए इसको दोनों तरफ से इस तरह से लॉक कर देंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये तेल में जाकर बिल्कुल भी ना खुले। तो बस इसी तरह से हम सारी aloo patties को तैयार कर लेंगे। हल्के गरम तेल में ही हमें इन्हें फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैंने दो पैटीज़ डाल दी हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई करेंगे ताकि ये एकदम खस्ता और क्रिस्पी हो जाए। जैसे ये एक तरफ से थोड़ा सा सिक जाती हैं तब हम इन्हें पलट देंगे और दोनों तरफ से अलटते पलटते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। जब इनमें बढ़िया सा कलर आ जाएगा तब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। और दोस्तों, इन्हें लो फ्लेम पे ही फ्राई कीजिएगा ताकि ये अंदर से बिल्कुल भी कच्ची ना रहें। अगर आप इन्हें तेज़ फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ऊपर से कलर तो बहुत जल्दी आ जाएगा, लेकिन अंदर से कच्ची रह सकती हैं। आप देख सकते हैं ना कितना अच्छे से ये फ्राई हो गई हैं, बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। और बस अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी परतें इनमें निकल कर आई हैं। बहुत ही मज़ेदार, बिल्कुल बाज़ार जैसी aloo patties आप घर में बना सकते हैं। इसी तरह से हम सारी aloo patties को फ्राई कर लेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार, बिल्कुल बाज़ार जैसी एकदम खस्ता, एकदम क्रिस्पी aloo patties बनकर तैयार हो गई है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।